आपको कुछ books recommend करूँगा जिसकी वज़से आपके business में growth आ सकती है, आपकी personal development में growth आ सकती है, पहली book जो मैं आपके सामने डिसकर्स करने वाला हूँ, वो है 4-hour workbook, आपने हापतों काम कुछ गंटों में कैसे करें, आपने business में growth लाना चाते हो तो ये book आपके लिए best रो सकती है, और अगर आप network marketing करते हैं, तो network champion ये book आपके लिए अच्छी चीज़ होती है, इसमें कुछ ऐसे ideas बताएगे हैं, जिसकी वज़से आपकी network marketing में growth आने वाली है, मैंने भी काफी tips को follow गया है, और मेरी earning में काफी growth हुई है, दोसो next book जो मैं आपके सामने share करने वाला communication skill की वज़से, अपने relationship की वज़से, आप इस business में बहुत earning कर सकते हैं, आप इस business में उमीद से जाद earning कर सकते हैं, इसके लावा मैं आपको recommend करता हूँ 100 dollar startup, तो बहुत अच्छी book है, आपको start up करने, अपने business की घर बैटे earning करने, बहुत ऐसे tips हैं, जिसकी वज़से आपको इस अपके business में इसके काफी growth मिल सकती है, इस book को भी आप ले सकते हैं, अगर आप काफी books पढ़ चुके हैं, तो ये book आपके लिए सही होने वाली, इसके लावा जो book मैं आपको recommend करूँगा, rich dad, poor dad, अगर आप business का start up कर रहे हैं, अगर आपको business को लेके ज़रा भी interest नहीं है तो ये book आपको interest लाएगे कि job और business में क्या difference है, कैसे आप अपनी आर्थिक आजादी यहां से पा सकते हैं, so next book है चाने के निती, ऐसी book जो दोस्तो बहुत history में बहुत ही ज़्यादा follow हुई है, आभी भी लोग follow करते हैं, ऐसे कुछ tip tricks, जैसी वाज़से आपकी leadership में बहु यह book भी आप पढ़ सकते हैं अगर आपने business में growth करना चाहते हैं, ऐसी business की बहुत सारी books मेरे पास पढ़ी हुए लिएकर आपको कुछ top books दी है, इन books को पढ़े ही आपकी earning में, overall development में काफी ज़्यादा growth मिलेगी, जैसा कि लोगों का पानना होता, जितना ज़्यादा आप स Facebook पे और Instagram पे follow कर सकते हैं, तो description में मैंने link दी है, तो मुझे इजाज़त फिर मिलते हैं किसी West Hamiland Plan के साथ, तब तक के लिए good bye, take yourself, one life, live it beautifully.